हेलो मेरे plant lover, स्वागत है आपका Tinku ki Duniya में। फ्रेंड्स, आज मैं आपको गमलों के लिए मिट्टी तैयार करना बताऊँगी कि हमें किस टाइप की मिट्टी लेनी चाहिए ताकि हमारे पौधे अच्छे हेल्दी हो और उनकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, गमले के लिए मिट्टी तैयार करने के लिए मैं ले रही हूँ सिंपल मिट्टी जो खेत में या किसी गार्डन वगैरह में मिल जाती है। ये तो मेरे पुराने गमले की है जो मैंने अच्छे से सुखा ली थी। अगर आप डायरेक्ट खेत से मिट्टी लेते हैं, उसमें जो बड़े बड़े कंकड़ पत्थर होते हैं उन्हें अलग कर लीजिए, छानने की उतनी ज़रूरत नहीं है। और इसमें मिलाऊँगी मैं थोड़ा गोबर की खाद। का लगभग सिक्सटी परसेंट मैंने मिट्टी ली है और थर्टी परसेंट मैं गोबर की खाद मिलाऊँगी इसमें और टेन परसेंट मैं इसमें कंस्ट्रक्शन रेत जो होती है वो मिलाऊँगी ताकि मिट्टी लूज रहे। और फ्रेंड्स, एक बात और कहना चाहूँगी कि ये सिक्सटी परसेंट, थर्टी परसेंट ऐसा कुछ नहीं है, आपको आपके प्लांट के हिसाब से मिट्टी बनानी है अंदाजा। देखिए, अंदाजा बहुत बड़ी चीज होती है। अगर आप अंदाजा लगा करके मिट्टी बनाते हैं, मिट्टी आपने लूज नहीं बनानी है और ना ही ज्यादा टाइट बनानी है, ठीक ठीक बनानी है। और बहुत लूज होगी तो जो जड़ें होती हैं वो हिलने के चांस रहते हैं अगर कभी आंधी तूफान आए। ज्यादा टाइट होगी तो उसकी जड़ों में पूरा पोषण नहीं जाएगा और जड़ों का दम घुट जाता है, क्योंकि जड़ से ही सारी उनको न्यूट्रिशन वगैरह मिलता है। बस आपने ध्यान रखना है कि हमने किस तरह से मिट्टी तैयार करनी है। और ये जो परसेंटेज का हिसाब बता रही हूँ वो मैं इसलिए बता रही हूँ, जैसे जिसको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है तो इस तरह से वो बना सकता है मिट्टी। उसकी जगह जैसे जेड प्लांट वगैरह होते हैं तो उसके पॉट में पानी नहीं रुकना होता है, तो आपको क्या करना होता है, उसमें रेत, कंस्ट्रक्शन रेत ज्यादा मिलानी होती है। और ये जो गोबर की खाद मैं आपको दिखा रही हूँ ये पूरी तरह से डिकम्पोस्ट होनी चाहिए, बहुत पुरानी होनी चाहिए। देखिए, कच्ची रहेगी तो इसमें फंगल लगने के चांस होंगे और कीड़ा एकदम लग जाएगा। और हाँ, आप रेत की जगह पर कोकोपीट भी मिला सकते हैं। कोकोपीट से भी काफी अच्छी बन जाती है मिट्टी। और आप कीड़ा ना लगे इसके लिए आप नीम की खली जरूर मिला लें इसमें, क्योंकि अभी मेरे पास है नहीं, मैं बाद में मिलाऊँगी इसमें। और नीम की खली मिलाएँगे तो इससे कीड़े नहीं लगेंगे।
तो फ्रेंड, मैंने ये मिट्टी तैयार कर ली है। अब इसमें मैं अपना प्लांट लगाऊँगी और वो भी बताना, बताऊँगी मैं आपको लगाना किस तरह से लगाऊँगी। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you.